नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज की इस वीडियो में हम सांतत्य और अवकलनीयता के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। ऐसे प्रश्न जो राज्य बोर्ड में कई बार आ चुके हैं, हम उन प्रश्नों को यहाँ पे हल करेंगे। जिसमें से पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार से लिया है। यहाँ आपको e की घात x क्यूब का अवकलन करना है। ये एक विकल्पीय प्रश्न है तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाता है ये करना। E की घात x क्यूब, इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं? सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, अगर सिर्फ आपके पास e की घात x होता तो इसका अवकलन आप कैसे करते? E की घात x का अवकलन e की घात x आता है, है ना? यहाँ पे फर्क सिर्फ कितना है कि x की जगह x क्यूब है। तो जो चीज आपको नई लग रही है या जो चीज आपको परेशान कर रही है उसको हम क्या ले लेते हैं, t ले लेते हैं, प्रतिस्थापन करते हैं उसका। तो यहाँ पे आप कहेंगे कि माना x क्यूब बराबर t है, जिससे कि क्या हो जाए, ये e की घात x या e की घात t का रूप ले ले। तो जब आपने x क्यूब को t लिया तो यहाँ पे आप अवकलन किसके, तो जब आपने x की घात तीन को t लिया तो अब आपका फलन क्या बन गया, e की घात t बन गया। अब फलन है y बराबर e की घात t और एक फलन है x क्यूब बराबर t, दोनों का करोगे आप अवकलन। जब x क्यूब बराबर t का अवकलन करेंगे तो यहाँ पे आप कहेंगे कि t का अवकलन x के सापेक्ष कर रहे हैं, कितना आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। पता है ना क्यों, ये x की घात n का रूप बना और d by d x of x की घात n कितना होता है, n x की घात n माइनस वन होता है ना। तो यहाँ पे x की घात तीन था तो थ्री एक्स की घात थ्री माइनस वन हो गया टू। और यहाँ पे y का अवकलन किसके सापेक्ष करोगे, आप जानते हैं कि y जो है t का फलन है तो इस वजह से हम यहाँ पे y का फलन t के सापेक्ष करेंगे और t के सापेक्ष करने पर e की घात t का अवकलन e की घात t ही रहेगा, राइट। अब यहाँ पे श्रृंखला नियम से आप इन दोनों का गुणनफल करेंगे तो श्रृंखला नियम लगाने पर यहाँ पे बाएं पक्ष को बाएं पक्ष के साथ गुणा करेंगे तो ये आएगा dy by D T गुणा और ये हो जाएगा dt by D x और यहाँ पे दाएं पक्ष में ये होगा e की घात t और ये होगा थ्री एक्स स्क्वायर। अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, देखिए ये जो dt dt होता है इसको आप कैंसिल समझ लेते हैं, तो ये जो हल करके आएगा इसका मान होगा dy by D x बराबर e की घात t। t आपने किसको लिया था, t आपने x क्यूब को लिया था, तो e की घात x क्यूब गुणा थ्री एक्स स्क्वायर, ये आएगा इसका अवकलन। तो कौन सा विकल्प सही हुआ यहाँ पे, आप देख रहे हैं कि ये जो चौथा विकल्प है ये इसका सही उत्तर है। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे x के सापेक्ष sin x की घात x का अवकलन आपको करना है। आपने लघुगणकीय अवकलन में क्या पढ़ा था कि जब भी किसी फलन की घात फलन होगी तो आपको यहाँ पे लॉग लेना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे आप कहेंगे माना y बराबर sin x की घात x और दोनों पक्षों में अब यहाँ पे हम लॉग लेंगे। क्यों लेंगे? जब भी आप, आपको बताया गया था कि जब भी किसी फलन की घात फलन आएगी तो दोनों पक्षों में लॉग लेना पड़ता है। लॉग लेने से क्या होगा, ये देखिए यहाँ हो जाएगा लॉग y बराबर, इसको आप लिख सकते हैं लॉग sin x की घात x, और आप जानते हैं कि लॉग a की घात b होती है तो इसको b log a के रूप में लिखा जा सकता है। मतलब ये जो घात होती है इसको हम लॉग के आगे ले आते हैं तो फिर ये फलन थोड़ा सरल हो जाता है। तो इसको आप लिख सकते हैं लॉग y बराबर, ये x यहाँ आगे आ जाएगा, x log sin x, इस प्रकार का ये फलन बनेगा। अब हम इसका अवकलन करेंगे x के सापेक्ष, तो दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या मिलेगा आपको, ये बताइए लॉग y का अवकलन क्या होता है? आपको एक सूत्र याद होगा, d by d x of log x बराबर क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है। अब यहाँ पे हम अवकलन कर रहे हैं लॉग y का x के सापेक्ष, तो लॉग y का अवकलन आएगा पहले तो वन अपॉन वाई और y का अवकलन x के सापेक्ष है तो यहाँ हम लिखेंगे dy by D x ऐसा ही करेंगे ना, क्योंकि यहाँ y का फलन था और हम कर रहे हैं x के सापेक्ष अवकलन तो उसका डेरिवेटिव, उसका अवकलज तो लिखना ही पड़ेगा ना। तो dy by D x हमने इसके साथ गुणा में लिखा, बराबर यहाँ ये दो फलन गुणा में है। जब कोई दो फलन गुणा में होंगे तो उसके लिए आपने सूत्र क्या पढ़ा था? D by d x of u गुणा v बराबर पहला फलन d by d x of दूसरा फलन प्लस दूसरा फलन d by d x of पहला फलन, यही पढ़ा था। तो यहाँ पे पहला फलन है x और दूसरा फलन है log sin x। आप इसका अवकलन करके उत्तर देंगे x d by d x of log sin x plus log sin x d by d x of x, ऐसा ही होगा। अब आगे इसका और हल करेंगे तो हमें मिलेगा one upon y d y by d x बराबर x। ये बताइए d by d x of log sin x क्या होगा? आप जानते हैं log x का अवकलन होता है वन अपॉन एक्स, और यहाँ पे अगर हम sin x को t ले लेंगे तो यहाँ पे आएगा वन अपॉन टी, मतलब कि sin x, और sin x का अवकलन दोबारा करने पर हमें क्या मिलेगा? Cos x plus log sin x, और d by d x of x क्या होगा? वन होगा। मुझे लगता है कुछ बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो गए होंगे कि मैंने क्या किया। यहाँ पे हमें अवकलन करना था इसका, तो ये फलन हमने कहा ये है y बराबर log sin x, राइट। इधर हमने sin x को t ले लिया क्योंकि log x का अवकलन पता है ना हमें, तो log sin x का तो पता नहीं, तो sin x को t ले लिया। तो ये जो फलन था y बराबर log sin x, अब ये बन गया y बराबर log t। अब जो y है वो t का फलन है और जो t है वो x का फलन है, तो y का अवकलन हम करेंगे t के पदों में, तो dy by dt का मान आएगा वन अपॉन टी, और t का अवकलन करेंगे हम x के पदों में, तो sin x का अवकलन आएगा cos x। और जब इन दोनों में श्रृंखला नियम लगाएंगे तो ये होगा dy by dt गुणा dt by dx बराबर वन अपॉन टी गुणा cos x। तो इससे तो आपको मिला dy by dx, ठीक है, हमें निकालना ही dy by dx था, और यहाँ से क्या मिला, t का मान क्या था, sin x, तो यहाँ से मिला वन अपॉन sin x गुणा cos x। तो यही तो लिखा हमने वन अपॉन साइन एक्स गुणा cos x। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा डायरेक्ट करने की जरूरत है, इतना सब अगर इस प्रकार का कोई प्रश्न आता है तो आपको इतना सब करके नहीं दिखाना, ये सब आपको डायरेक्ट आना चाहिए। D by d x of log sin x, मतलब कि यहाँ पे पहले log sin x, sin x के लिए इसको आप मन में ही t मान लेंगे और t मान के इसका अवकलन हो जाएगा वन अपॉन टी मतलब कि वन अपॉन साइन एक्स। और इस t का अवकलन जब आप दोबारा करते हैं तो साइन एक्स का अवकलन क्या हो जाएगा? Cos x। तो ये चीजें आपको हैबिट डालनी है कि डायरेक्ट अपने माइंड में ही कर सको। तो ये हैबिट कैसे डलेगी? ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करके, ठीक है। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा परफेक्ट हो जाओगे, राइट। तो अब इसको थोड़ा सा और हल करते हैं। इसको लिखेंगे one upon y d y by d x बराबर x cos x upon sin x क्या हो जाएगा? Cot x plus log sin x, ये होएगा। अब यहाँ से हम dy by D x का मान निकालेंगे। तो dy by D x बराबर क्या होगा? ये जो y यहाँ पे भाग में है, अगर हम इसको यहाँ से हटाते हैं तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसको, ये हो जाएगा y गुणा x cot x plus log sin x, और y का मान क्या था वो अब हम यहाँ पे रख देंगे। तो यहाँ से dy by D x का मान आएगा y, y का मान होगा sin x की घात x गुणा x cot x plus log sin x, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी फलन का अवकलन कर सकते हो जब आपको फलन की घात फलन दे रखी हो। यहाँ पे sin x भी एक फलन था, x भी एक फलन था, तो हमने यहाँ पे दोनों और log लिया और फिर x के सापेक्ष उसका अवकलन कर दिया, राइट। इस प्रश्न में आपको x और y t के फलन दिए हैं। X बराबर a cos t plus log tan t by two और y बराबर a sin t के बराबर दिया है, और यहाँ आपको dy by dx निकालना है। तो ये किस प्रकार का अवकलन है, याद आ रहा है आपको? आपको याद आ रहा होगा कि ये है अवकलज का प्राचलिक रूप, जिसमें x और y दोनों किसी अन्य चर के फलन होते हैं और यहाँ हमें निकालना होता है dy by dx। तो कैसे करेंगे इसे बताइए। आप जानते हैं कि यहाँ पे y किसका फलन है, t का फलन है, और x किसका फलन है, वो भी t का फलन है। तो y का भी अवकलन हम t के सापेक्ष करेंगे और x का भी अवकलन हम t के सापेक्ष करेंगे, और उसके बाद आप इन दोनों को भाग कर देंगे तो dy by dx का मान मिल जाएगा, राइट। तो पहले आप मुझे यहाँ पे dx by dt का मान बताइए। ये a तो ऐसा कैसा आ जाएगा, कांस्टेंट है। अब इसका अवकलन करेंगे और इसका करेंगे। Cos t का अवकलन क्या हो जाएगा, माइनस का sin t, और log tan t by two का अवकलन क्या होगा, आप जानते हैं कि log x का अवकलन होता है वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स की जगह पर tan t by two है, तो यहाँ पे tan t by two लिख देंगे, और फिर इस tan t by two का अवकलन दोबारा करेंगे। tan x का अवकलन क्या होता है, sec square x, तो यहाँ पे हम करेंगे sec square x, x की जगह पर t by two है, और फिर इस t by two का अवकलन दोबारा होगा तो ये आएगा वन अपॉन टू।
क्या किया ये मैंने? ये तो आप समझ ही गए होंगे कि a ऐसा कैसा आ गया, cos t का अवकलन माइनस का sin t आया। यहाँ हमने क्या किया है कि z बराबर log tan t by two, ये एक फलन था आपके पास, ठीक। यहाँ श्रृंखला नियम लगाई है हमने, क्योंकि ये देखिए ये भी एक अलग फलन है और ये भी एक अलग फलन है। तो इधर पहले आप tan t by two को कोई एक फलन ले लेंगे u, तो z क्या बन जाएगा, log u, ठीक। अब z जो है वो u का फलन बन गया। tan में t by two को भी हमें कुछ और लेना पड़ेगा। T by two को हम मान लेते हैं v, तो ये जो u है वो tan v के बराबर होगा, मतलब जो u है वो v का फलन है, और जो ये v है वो t by two के बराबर है, मतलब v जो है वो t का फलन है। अब इन सब का आप अवकलन करेंगे उसी के फलन के चर के सापेक्ष। तो यहाँ पे जो ये z है वो u का फलन है, तो z का आप अवकलन करेंगे u के सापेक्ष, dz by du का मान आएगा आपके पास वन अपॉन u, क्योंकि log u का जो अवकलन होगा वन अपॉन u हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे जो u है वो v का फलन है, तो u का अवकलन होगा v के सापेक्ष और tan का अवकलन होता है sec square x। यहाँ पे v है तो sec square v हो गया, और जो ये v है वो t का फलन है तो v का अवकलन होगा t के सापेक्ष, जिसका मान आएगा वन अपॉन टू। जब आप इसमें श्रृंखला नियम लगाएंगे तो श्रृंखला नियम से तीनों गुणा होंगे, तो एक तो आया वन अपॉन टू, वो हमने ये लिख दिया, फिर आएगा सेक्स स्क्वायर v, और v का मान क्या था, यहाँ पे v का मान था t बाई टू, मतलब ये क्या है sec square t by two, ये हमने लिख दिया sec square t by two. और dz by du क्या था, वन अपॉन u, और u किसको लिया था, टेन v को, तो यहाँ आया वन अपॉन टेन v, और v का मान क्या था, v का मान था t अपॉन टू, तो ये आएगा one upon tan t upon two, यही तो हमने लिया one upon tan t upon two, ठीक है। तो ये सारी कैलकुलेशन आपको डायरेक्ट करनी है। अब अगला स्टेप होगा y का अवकलन t के सापेक्ष। जब आप y का अवकलन करेंगे t के सापेक्ष तो क्या आएगा, ये a कांस्टेंट है, a ऐसा का ऐसा लिख दिया, sin t का अवकलन क्या होगा, cos t, ठीक है। तो dy by dt का मान आया a cos t। हमें चाहिए dy by dx का मान, तो आप लिखेंगे dy by dx बराबर, आप यहाँ पे dy by dt को और dx by dt को भाग करवा देंगे, तो ये आया dy by dt upon dx by dt। आप देखेंगे इन दोनों का जो भागफल होगा वो dy by dx का मान होगा। तो dy by dt का मान क्या था, a cos t, और dx by dt का मान क्या है, a, और ब्रैकेट के अंदर माइनस साइन t प्लस, ये आप लिखेंगे one upon साइन टी। क्यों लिखा मैंने ऐसा? चलिए देखते हैं। ये था one upon tan t by two. One upon tan t by two को आप cos t by two upon sine t by two लिख सकते हैं, क्योंकि वन अपॉन टेन क्या होता है? कॉट, और कॉट क्या होता है? कॉस अपॉन साइन। और सेक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन कॉस स्क्वायर। तो ये आया one upon cos square t by two और यहाँ पे है वन अपॉन टू। एक कॉस टी बाई टू और एक cos t by two cancel हो जाएगा। नीचे क्या बचेगा? Two sine t by two cos t by two. और आप जानते हैं साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? Two sine theta cos theta. और यहाँ पे थीटा का मान कितना है? टी बाई टू। मतलब आप इसको ये लिख सकते हैं sine two into t by two. Two से टू कैंसिल तो ये साइन टी के बराबर आएगा। इस वजह से हमने यहाँ पे साइन टी लिख दिया, ठीक है? तो यहाँ पे ए से ए कैंसिल हो जाएगा। और क्या कर सकते हैं? और इसको थोड़ा सा हल करके लिख सकते हैं। इधर एलसीएम लेंगे साइन टी, जो कि इस प्रकार लिखा जा सकता है sine t cos t upon ये हो जाएगा one minus sine square t के बराबर, राइट? आप चाहें तो अपना उत्तर यहाँ भी छोड़ सकते हैं, और अगर आपको थोड़ा और अच्छा आंसर देना है तो देखिए आपको क्या करना होगा। यहाँ पे one minus sine square t किसका सूत्र होता है? कॉस स्क्वायर टी लिख सकते हैं आप इसको, क्योंकि sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है ना, तो इसको आप लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर टी। और आप यहाँ देख रहे हैं कि इस कॉस टी से एक कॉस टी कैंसिल हो सकता है, तो यहाँ क्या बचेगा? यहाँ बचेगा sine t upon cos t, ये हो जाएगा टेन टी के बराबर, राइट? तो dy by D x का मान क्या आया आपके पास? dy by D x बराबर टेन टी आया। इसी प्रकार का एक प्रश्न और लेते हैं जो राज्य बोर्ड में आ चुका है। इस प्रश्न को देखते ही आपको लग रहा होगा कि ये तो आप कर ही लेंगे। मुझे भी ऐसा लग रहा है कि पहले वाला प्रश्न अगर आपने देख लिया है तो ये वाला प्रश्न भी आप खुद ही कर लेंगे। तो जल्दी से वीडियो को पॉज करिए और प्रश्न को हल करना शुरू करिए। क्या करेंगे इसमें सबसे पहले आप बताइए। आप यहाँ पे देखेंगे कि x और y किसके फलन है, तो क्या पता चल रहा है आपको? आप यहाँ पे देख रहे हैं कि x भी थीटा का फलन है और y भी थीटा का फलन है, तो किसके सापेक्ष करेंगे आप इसके अवकलन? बिल्कुल सही, यहाँ पे आप x का अवकलन भी थीटा के सापेक्ष करेंगे और y का अवकलन भी थीटा के सापेक्ष करेंगे और फिर इन दोनों को भाग कर देंगे। तो x का अवकलन थीटा के सापेक्ष करने पर क्या मिलेगा? A तो ऐसा का ऐसा आ जाएगा और cos थीटा का अवकलन होता है माइनस का साइन थीटा। इसी तरीके से y का अवकलन थीटा के सापेक्ष, तो b तो ऐसा का ऐसा आ जाएगा और साइन थीटा का अवकलन क्या आएगा? कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा b cos थीटा। अब क्या करना है? अब आपको dy by D x का मान निकालना है। Dy by D x का मान निकालने के लिए dy by d theta को भाग करना होगा dx by d theta से।
ठीक है? तो इनको भाग करके क्या मिलेगा? Dy by d theta का मान है हमारे पास b cos theta और dx by d theta का मान है हमारे पास minus a sine theta, right? Minus b upon a तो कांस्टेंट हो जाएगा, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं। और cos अपॉन साइन क्या होता है? कॉट, तो ये हो जाएगा कॉट थीटा। ये आया हमारे पास dy by D x का मान। तो आसान है ना ये प्रश्न? अवकलन तो बहुत ही इजी होता है, अच्छे से प्रैक्टिस कर लो बस। इतने किसी भी एक बार आपको अवकलन आ जाए ना, फिर किसी भी प्रकार के प्रश्न आ जाए, क्योंकि यहाँ पे आपके वैल्यूज तो चेंज रहेंगी, जैसे x और y की वैल्यू चेंज करके दे दी, पहले वाले क्वेश्चन में दूसरी थी, इस क्वेश्चन में दूसरी है, लेकिन करना तो वही है। यहाँ पे भी x का अलग से अवकलन करना था, y का अलग से अवकलन करना था, दोनों का भाग करना था, ऐसे ही पहले वाले प्रश्न में करना था। तो किसी भी प्रकार का प्रश्न आ जाए आपको कर, आप कर लोगे अगर आपको एक बार कंसेप्ट क्लियर हो जाए तो, है ना। जल्दी से ये अगला प्रश्न करके बताइए, बिल्कुल छोटा सा प्रश्न है, ओरली हो जाएगा, जल्दी से करिए। यहाँ पे आपको दिया है x माइनस वाई बराबर पाई और आपको dy by D x का मान निकालना है। तो इसका मतलब क्या करना है, इसका अवकलन करना है, दोनों और अवकलन करेंगे तो x का अवकलन कितना हो जाएगा वन, y का अवकलन कितना हो जाएगा dy by D x, और पाई का अवकलन क्या होगा बताइए, पाई रहेगा क्योंकि कांस्टेंट है, नहीं, यहाँ पे पाई का अवकलन जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट का अवकलन जीरो होता है ना। तो इधर से आपको dy by D x का मान क्या मिला, एक मिला ना। तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही होगा, ये दूसरा विकल्प, राइट। इस प्रश्न में आपको ए की घात x का अवकलन करना है x के सापेक्ष, जहां पे a एक धन अचर दिया हुआ है। तो इसका अवकलन करने के लिए जल्दी से बताइए आपको क्या करना होगा। अगर आप सोच रहे हैं कि हमें एक फलन दे रखा है y बराबर a की घात x और दोनों ओर हम log लेंगे, तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। दोनों ओर log लेने पर हम इसका अवकलन कर पाएंगे। तो दोनों ओर log लेने पर क्या मिलेगा, ये हो जाएगा log y बराबर और ये हो जाएगा log a की घात x। अब इसको क्या लिख सकते हो, ये होगा log y बराबर x इसके आगे आ जाएगा, log a हो जाएगा। और log a क्या है, एक अचर है, है ना, कांस्टेंट है, log a कांस्टेंट हो जाएगा। अब जब आप इसका x के सापेक्ष दोनों ओर अवकलन करेंगे तो क्या मिलेगा, तो log y का अवकलन क्या हो जाएगा बताइए, x के सापेक्ष log y का अवकलन होगा one upon y dy by d x बराबर लॉग a कांस्टेंट है, ये ऐसा का ऐसा रहेगा, और x का अवकलन x के सापेक्ष करके क्या आएगा? एक आएगा। तो यहाँ से dy by D का मान क्या मिलेगा? Dy by D x बराबर y गुणा लॉग a, और y का मान क्या था? Y का मान था a की घात x। तो यहाँ आप आंसर देंगे dy by D x बराबर a की घात x log a। ये है इसका अवकलन। किसका? A की घात x का x के सापेक्ष अवकलन। इस प्रश्न में आपको एक फलन दिया है fx बराबर मॉड x। इसका x बराबर ज़ीरो पर सांतत्य के लिए परीक्षण करना है। क्या इस बिंदु पर यह फलन सांतत्य होगा? वैसे तो आप जानते ही हैं कि जो मॉड x होता है, उसका ग्राफ कैसा होता है? उसका ग्राफ आपको कुछ इस प्रकार का मिलता है। तो ये पूरा सांतत्य होता है और जो बिंदु ज़ीरो होता है वो यहाँ पे होता है तो इस पर ये सांतत्य होगा ही होगा। लेकिन ये तो है इसका ज्यामितीय रूप और गणितीय रूप में आप इसको कैसे दिखाएँगे? आप जानते हैं हम इसके बाएँ पक्ष की सीमा, दाएँ पक्ष की सीमा और फलन का मान, ये तीनों चीज़ें निकालते हैं और अगर ये तीनों चीज़ें बराबर आ जाती हैं तो हम कहते हैं कि जो दिया गया फलन है वो सांतत्य है, राइट? तो शुरुआत करेंगे हम इसके लेफ़्ट हैंड लिमिट से, लेकिन उससे पहले यहाँ पे अगर ये मॉड का फ़ंक्शन है तो इसको हमें किस प्रकार से लिखना होगा? आप जानते हैं कि एफ़ एक्स बराबर जो ये मॉड एक्स है, ये इधर देखिए, x से जब छोटा होगा तो यहाँ पे आप इसको माइनस एक्स लिखेंगे, जब x ज़ीरो से छोटा होगा, और इसको आप प्लस एक्स लिखेंगे जब x ज़ीरो से बड़ा होगा। तो इस फलन को आप इस प्रकार से तोड़ते हैं। किसी भी मॉड्यूलस फ़ंक्शन को आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब x बराबर ज़ीरो पर इसके सांतत्य की जाँच करनी है तो पहले हम बात करेंगे लेफ़्ट हैंड लिमिट की। लेफ़्ट हैंड लिमिट क्या होगी? लेफ़्ट हैंड लिमिट बराबर limit x tends to zero, हमें ज़ीरो पर देखना है ना, तो x टेंड्स टू ज़ीरो और यहाँ पे नेगेटिव का साइन आएगा क्योंकि लेफ़्ट हैंड लिमिट की बात कर रहे हैं, ऑफ़ एफ़ एक्स बराबर limit x tends to zero. और ये बताइए लेफ़्ट हैंड लिमिट के लिए हम फलन वो लेंगे ना जिसमें x का मान इससे छोटा होगा, तो ज़ीरो से छोटे के लिए फलन क्या है? माइनस का x। तो यहाँ हमने लिया माइनस का x और इसमें जब आप लिमिट रखेंगे तो हमें क्या उत्तर मिलेगा? ज़ीरो। अब हम बात करते हैं राइट हैंड लिमिट की। राइट हैंड लिमिट क्या आएगी? Limit x tends to zero positive, left hand limit के लिए नेगेटिव लेते हैं, राइट हैंड लिमिट के लिए पॉजिटिव लेते हैं, और फिर limit x tends to zero. अब यहाँ पे हम फलन कौन सा रखेंगे? पॉजिटिव के लिए हम वो फलन रखते हैं जिसमें x का मान इस दिए गए बिंदु से ज़्यादा होता है, तो वो है x। यहाँ पे x रखा, इसमें लिमिट लगा के हमें उत्तर मिलेगा ज़ीरो।
अब हम निकालेंगे इसके फलन का मान मतलब कि इसकी फंक्शनल वैल्यू। आप जानते हैं फंक्शनल वैल्यू में क्या करते हैं? सीधा सीधा जो फलन हमें दिया होता है, उस फलन में हम उस बिंदु को रख देते हैं। तो f ज़ीरो निकालेंगे हम, और f ज़ीरो बराबर क्या आएगा? मॉड ऑफ़ ज़ीरो ये किसके बराबर आएगा? ज़ीरो के। इसका मतलब left hand limit right hand limit और फंक्शनल वैल्यू दो तीनों हमें क्या मिली? ज़ीरो के बराबर मिली। तीनों बराबर है। अतः आप उत्तर देंगे कि x बराबर ज़ीरो पर दिया गया फलन कैसा है? दिया गया फलन सांतत्य है। यही तो जाँच करनी थी हमें, है ना?